जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अगस्त और 21 अगस्त 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या कहेगी, किस तरह के योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। ये जो 20 अगस्त का दिन है, शुक्रवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि रहेगी, उत्तर साढ़ा नक्षत्र रहेगा और आयुष्मान नाम का योग बनेगा, जो कि बहुत अच्छा योग माना जाता है। इसके अलावा दो और भी शुभ योग बनेंगे। पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा और पूरा दिन रवि योग भी रहेगा। चंद्रमा की स्थिति इस दिन मकर राशि में है, जो शनि की राशि है, और यहाँ शनि भी मौजूद है वक्रस्थ स्थिति में। तो यहाँ चंद्र और शनि की युति हो जाएगी। सूर्य जो हैं वो सिंह राशि आपके लगन में बैठे हुए हैं मघा नक्षत्र में। अब इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक। अब 21 अगस्त तो ये शनिवार का दिन है, सावन माह का अंतिम शनिवार है ये, और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि रहेगी, श्रवण नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग बनेगा, बड़ा ही उत्तम योग है। और साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग, ये दोनों पूरे दिन ही रहने वाले हैं। चंद्रमा इस दिन भी मकर राशि में होंगे शनि के साथ, और सूर्य सिंह राशि आपकी लगन में बैठे हुए हैं। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति, और ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। तो चंद्रमा की स्थिति बहुत मायने रखती है, क्योंकि चंद्रमा हमारे मन के कारक ग्रह हैं और हमारा जो मन है वही सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। अब यहाँ जिस भाव में चंद्रमा होंगे, उनके साथ जो ग्रह होंगे, तो उसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन होने वाले हैं। अब चंद्रमा तो मकर राशि में बैठे हैं, शनि के साथ युति हो गई है चंद्रमा की, वक्री स्थिति में है शनि अभी। और जहाँ तक सिंह राशि वाले लोगों का सवाल है तो सिंह राशि के लोगों के लिए ये जो स्थिति होगी ये छठे भाव में होगी। छठे भाव में ये युति बन रही है। रोग, ऋण, शत्रु, प्रतियोगिता, इन सभी चीज़ों का ये भाव होता है। तो एक तो इस चीज़ के, इस दिन जो 20 अगस्त का दिन है, एक चीज़ का ध्यान रखें, स्वास्थ्य को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। और अगर कुछ आपकी ऐसी आदतें हैं जिन्हें आप छोड़ना चाहते हैं, अल्कोहल वगैरह की, तो उनसे आपको बचकर रहना होगा। उनकी वजह से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं।
लेकिन आपके अटके हुए मामले जो हैं वो ज़रूर सुधरने का समय है। कुछ खर्चे होने का योग भी है, लेकिन ये खर्चे आपके घर परिवार के लिए होंगे, खुशियों के लिए होंगे। परिवार के साथ सामाजिक गतिविधियां आपको खुश, दे, खुशियां देंगी, खुशियां बरकरार रखेंगी। अचानक से कोई सुखद संदेश मिल सकता है जो आपके मीठे सपने देगा आपको। नींद में भी आपको मीठे सपने आने वाले हैं। ऐसा सुखद संदेश आपके लिए खुशियों वाला होगा। और ये जो दिन होगा सबके ध्यान का केंद्र आपकी तरफ होगा। आपके लिए कुछ ऐसी उपलब्धि हो सकती है जो सबकी नज़रों में आपको ले लाकर खड़ा कर देगी। अपने सभी कामों को समय से निपटाएं, घर परिवार के साथ ये वक्त आप बिताएं। और जो लोग प्रेम का इजहार करना चाहते हैं वो प्रेम का इजहार भी कर सकते हैं। प्रेम संबंध के मामले में ये दिन सर्वश्रेष्ठ साबित होने वाला है। जीवन साथी के साथ आप बड़ा अच्छा समय व्यतीत करेंगे। बहुत ही अनुकूल ये दिन आपके लिए रहने वाला है। आत्मविश्वास से भरे होंगे और अपने अंदर आप देखेंगे पूरी समर्पण की भावना होगी काम के प्रति। अपने काम में, जिस भी काम में जुटेंगे, सकारात्मक रूप से उसे पूरा कर पाएंगे। आपके अंदर सकारात्मक विकास जन्म लेगा और जब ऐसी पॉजिटिविटी होती है तो अपने सभी कामों को करने के लिए आप एकदम प्रेरित होते हैं कि हाँ, हमें ये अपना मेरा काम है और इसको मुझे पूरा करना है। तो आप में से कुछ लोगों को इस दिन कुछ अच्छे प्रोजेक्ट भी मिल सकते हैं और इस जब आपको कुछ अच्छे प्रोजेक्ट मिलेंगे तो आपको लगेगा कि समय की कमी है आपके पास, समय की कमी भी महसूस कर सकते हैं। एक वक्त होता है कि आपका समय नहीं बीतता है, एक होता है कि समय की कमी पड़ जाती है, तो वैसी ही स्थिति आपकी होने वाली है। अब इतनी सारी चीज़ें अच्छी होंगी तो वित्तीय स्थिति में तो सुधार होना तय है। आपको आय का एक अतिरिक्त स्रोत भी मिल सकता है। स्टूडेंट्स की बात करें तो परीक्षा प्रतियोगिता के माध्यम से अपनी स्थिति को आप सुदृढ़ कर पाएंगे। अपना ध्यान बनाए रखें और समर्पण रखें। बाकी तो समय जो है वो काफ़ी अच्छा होगा, बहुत अच्छा समय रहने वाला है। अब बात करते हैं हम 21 अगस्त की। तो ये 21 अगस्त का जो दिन है सावन के महीने का अंतिम शनिवार है और अंतिम शनिवार के दिन कुछ उपाय अगर आप कर लें तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल सकते हैं। इस दिन योग भी बहुत अच्छे बने हुए हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा पूरा दिन, रवि योग भी बनेगा और सौभाग्य नाम का योग भी बना हुआ है। तो ये दिन होगा परिवार वालों के साथ खुशी के पल बिताने का। और इस राशि के जो लोग सीए हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं या ऐसे ही किसी फील्ड से जुड़े हुए हैं तो उन्हें तरक्की के कई सुनहरे मौके मिल सकते हैं। आपको किसी बड़े बुजुर्ग की मदद भी प्राप्त होगी और उनकी मदद से आपका कोई ऐसा काम बनेगा कि आप फूले नहीं समाएंगे। तो कई बार बड़े बुजुर्ग की सलाह बहुत काम आती है, इसलिए कहते हैं उनकी सलाह को ज़रूर सुनना चाहिए, क्योंकि वो अनुभवी लोग हैं और अनुभव बहुत कुछ सिखाता है।
आप अपने मन में राहत महसूस करेंगे। कार्यक्षेत्र में हर तरह से सक्षम होंगे। आपका खुशनुमा व्यवहार होगा जो घर में खुशी का वातावरण बना देगा। आप अपने करियर में नए आयाम स्थापित कर पाएंगे। आर्थिक मामलों में लाभ की प्राप्ति भी होगी। सभी काम आपके समय से पूरे हो जाएंगे। अगर लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ ठीक ठाक रहेगी। किसी बात को लेकर आपका पार्टनर आपसे रूठ सकता है, तो अपनी वाणी को थोड़ा सा कंट्रोल करके रखें। गुस्सा आता है तो उसको भी कंट्रोल करें। लेकिन इस दिन किसी नए मित्र की एंट्री आपके जीवन में ज़रूर हो सकती है। और एक चीज़ ध्यान दें आपकी, किसी भी प्रकार का गलत व्यक्ति आपके जीवन की लय बिगाड़ सकता है। जब भी आपकी कोई नई दोस्ती हो तो उसकी जो इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं या जैसा उसका व्यवहार है उसको पहले से ही भांप लें तो अच्छा है, ताकि आपको समय रहते पता चल सके कि कौन आपके लिए अच्छा है, कौन आपके लिए बुरा है। जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। धन लाभ के प्रबल योग बने हुए हैं और ये जो योग बने हैं तीन तीन, ये योग आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाले हैं। अब स्टूडेंट्स के लिए ये दोनों ही दिन उत्तम रहने वाले हैं, क्योंकि छठे भाव में चंद्रमा है और ये प्रतियोगिता का भी, द्वंद्व का भी ये जो भाव होता है। तो अगर आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और इन दिनों में किसी भी आप ऐसे प्रतियोगी परीक्षा में बैठते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और अगले दिन भी आपके लिए स्थितियाँ बहुत अच्छी रहने वाली हैं, तो आप बस अपने काम पर फोकस रखें, अपने काम पर ज़्यादा ध्यान दें। अब हम बात करते हैं उपाय के बारे में। तो शनिवार के दिन तो आपको ये सावन का अंतिम शनिवार है और फिर उससे अगले दिन सावन ख़त्म भी हो जाएगा। तो इस दिन अगर आपके ऊपर ऊपर कर्ज है तो आप शिवलिंग पर काले तिल ज़रूर अर्पित करें, इससे आपका कर्ज बड़ी आसानी से उतर सकता है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।